नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल डे में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। मैंने देखे हैं वो लोग जो ये कहते हैं कि सब कुछ पहले से तय है और हम उसे बदलने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। वे भी सड़क पार करने से पहले देखते हैं। इक्कीस साल की उम्र में जिस शख्स को दुनिया की सबसे घातक बीमारी हो गई हो, वह कैसे दुनिया का महानतम साइंटिस्ट बन सकता है? सिर्फ एक शब्द के सहारे कैसे वो दुनिया को ब्रह्मांड का सच बता सकता है? वाकई ये करिश्मा ही है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मशहूर वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग्स की। आज उनका जन्मदिन है। आपको बता दें कि साल 2014 में जब वह पहली बार Facebook पर आए तो उन्होंने अपने फैंस को सिर्फ एक शब्द की नसीहत दी थी, जिज्ञासु। यानी वह अपने फैंस से कहते थे कि अगर आप जिंदगी में जिज्ञासु नहीं होंगे तो तरक्की नहीं कर सकेंगे। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा था, मैं हमेशा सृष्टि की अद्भुत रचना पर हैरान हूं। समय और अंतरिक्ष हमेशा रहस्य रहेंगे, लेकिन इसके लिए मेरी कोशिश कभी नहीं रुकेगी। इक्कीस साल की आयु में उन्हें मोटर न्यूरॉन बीमारी हो गई थी, एक दुर्लभ स्थिति जो प्रगतिशील व्यक्ति को अपंग कर देती है और आमतौर पर कुछ वर्षों में मृत्यु का कारण बन जाती है। हॉकिंग्स को बताया गया कि उनके पास जीने के लिए केवल दो साल हैं। जब उन्होंने डॉक्टर को गलत साबित कर दिया और बच गए, तब भी वे अंततः एक व्हीलचेयर तक ही सीमित थे और उनका अधिकांश शरीर लकवाग्रस्त हो गया था। उन्नीस सौ पचासी में निमोनिया की एक लड़ाई ने उन्हें लगभग मार दिया था। डॉक्टरों ने उनकी पत्नी को लाइफ सपोर्ट बंद करने का सुझाव दिया क्योंकि उन्हें लगा कि वह लगभग निश्चित रूप से मर जाएंगे, लेकिन उनकी पत्नी ने मना कर दिया। चमत्कारिक रूप से हॉकिंग फिर से बच गए, लेकिन इस दौरान उनके बोलने की क्षमता छिन गई, जिसके बाद वह केवल एक संवाद सिंथेसाइजर के माध्यम से संवाद करने में सक्षम थे। इनका जन्म 8 जनवरी 1942 में ऑक्सफोर्ड, इंग्लैंड में हुआ था और 14 मार्च 2018 कैम्ब्रिज में इनकी मृत्यु हुई। हॉकिंग्स एक बेहतरीन वैज्ञानिक थे। उनकी book a brief history of time ने 1988 में प्रकाशित होने के बाद 10 मिलियन से ज्यादा प्रतियां बेची और 35 से अधिक भाषाओं में अनुवाद किया गया। स्टीफन हॉकिंग्स ने उन्नीस सौ बासठ में यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में फिजिक्स में बैचलर्स डिग्री प्राप्त की और 1966 में ट्रिनिटी हॉल कैम्ब्रिज में फिजिक्स में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। स्टीफन हॉकिंग्स व्यापक रूप से दुनिया के सबसे शानदार दिमागों में से एक के रूप में माने जाते हैं। वे अपने विज्ञान पुस्तकों, टेलीविजन प्रस्तुतियों, व्याख्यानों और जीवनी फिल्मों के माध्यम से आज भी दुनिया भर में जाने जाते हैं। उन्नीस सौ बयासी में उन्हें सीबीई से सम्मानित किया गया। उन्हें उन्नीस सौ नवासी में कैंपेनियन ऑफ ऑनर बनाया गया और 2009 में अमेरिकी राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया। वे द रॉयल सोसाइटी के फेलो थे। US National Academy of Science के भी सदस्य रहे। फिलहाल स्पेशल डे में इतना ही। जुड़े रहिए News WorldIndia के साथ। नमस्कार।